आज हम लोग बात करेंगे कि UPPCL में जो TG2 की वैकेंसीज आती हैं तो ये आखिर TG2 है क्या और ये टेक्नीशियन ग्रेड टू ये जो पद है इसकी salary कितनी होती है, इसका ग्रेड पे क्या होता है और इसमें काम क्या करना होता है, इसका प्रमोशन कैसे होता है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए। सबसे पहले बात करते हैं कि TG2, तो जो आईटीआई किया हुआ स्टूडेंट रहता है इलेक्ट्रीशियन से या वायरमैन से, तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स आईटीआई किए होंगे और TG2 की तैयारी कर रहे होंगे। लेकिन आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों को ये जानने की इच्छा होगी कि आखिर ये TG2 है क्या या फिर इसमें क्या काम करना होता है। तो सबसे पहले बताते हैं कि जो आपका TG2 है, TG2 यानी टेक्नीशियन ग्रेड टू, ये एक पद का नाम है। इसके अंतर्गत जो आईटीआई किए हुए बच्चे होते हैं उनका जो रिक्रूटमेंट होता है वो होता है। और इसमें मेनली दो तरीके की पोस्ट होती है, एक कहलाता है आपका एसएसओ और दूसरा कहलाता है आपका लाइनमैन। दोनों ही आपकी TG2 के अंदर में आती हैं। SSO यानी sub station operator, sub station operator इसको कहते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि वो एक बंदा जो कि सब स्टेशन में परिचालन का काम करता है उसको कभी-कभी सब स्टेशन परिचालक भी कहते हैं। और दूसरा होता है आपका लाइनमैन। तो ये दोनों ही के लिए आपके आईटीआई चाहिए होता है। लेकिन आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं एसएसओ की, यानी सब स्टेशन ऑपरेटर की। तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि सब स्टेशन आते जाते रहते होंगे या फिर उनका किसी न किसी कारण से एक आध बार किसी सब स्टेशन पे आना जाना हुआ होगा। तो आप लोग जब किसी सब स्टेशन पे गए होंगे तो वहाँ पर आपको एक स्विचिंग रूम जिस वहाँ पे दिखा होगा, जहाँ पे बहुत सारे पैनल्स लगे होते हैं और वहाँ पे एक टेबल पड़ी होती है जहाँ पर एक आदमी टेबल पे बैठा होता है, उसके सामने एक चार्ट होता है जिसको वो फिल कर रहा होता है। तो वही जो एक जो आदमी है जो कि वहाँ पे बैठा हुआ है, उसी को जो पोस्ट है उसी पोस्ट का नाम है एसएसओ यानी सब स्टेशन ऑपरेटर। उसका काम है कि जो सब स्टेशन में जो ऑपरेशन हो रहा है, यानी जो आपकी सप्लाई इनकमिंग आ रही है और आउटगोइंग जा रही है, तो उसका जो ऑपरेशन है वो देखते रहना। और वहाँ पे जो मेन जो काम होता है वो मेनली स्विचिंग का होता है और जो रीडिंग होती है रीडिंग को नोट करना होता है। रीडिंग कहाँ नोट करता है? रीडिंग होती है लॉग बुक पर। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की लॉग बुक होती है, इसमें अलग अलग कॉलम्स बने होते हैं, इनकमिंग और आउटगोइंग दोनों का ही अलग अलग होता है। इनकमिंग यानी जहाँ से सप्लाई ले रहे हैं और आउटगोइंग जहाँ को सप्लाई दे रहे हैं, तो दोनों की ही रीडिंग लिखी जाती है। हर घंटे की रीडिंग नोट डाउन की जाती है और उसी के अकॉर्डिंग ये चेक किया जाता है कि कौन सी जो ट्रांसफार्मर है, कौन सा फीडर ये ओवरलोड चल रहा है और कौन से पे लाइटली लोडेड है।
एसएसओ का काम केवल रीडिंग ही नोट करना नहीं होता है। जब कभी भी फॉल्ट आता है तो उसको फीडर को ट्रिप करना होता है और फीडर को जो सर्किट है उसको अलग करना होता है। तो मेन जो काम होता है वो आपका जब फॉल्ट आता है तो सबसे ज़्यादा काम आपका एक एसएसओ ही करता है। फीडर को सबसे पहले ट्रिप करता है, उसके बाद सर्किट को ओपन करता है और उसके बाद जो जहाँ पे फॉल्ट आया होता है उससे रिलेटेड कंप्लेंट नोट करता है और फिर कंप्लेंट को आगे फॉरवर्ड करता है ताकि लाइनमैन जाकर के उस कंप्लेंट को बना सके। कभी कभी ऐसा भी होता है कि इनकमिंग लाइन में फॉल्ट आ जाता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, सर्किट ब्रेकर को ट्रिप हो जाता है या फिर जो सर्किट ब्रेकर है वो ट्रिप नहीं होता है तो फिर आपको अलार्म सुनाई देता है। तो अगर सर्किट ब्रेकर ट्रिप हुआ है और इनकमिंग ट्रांसफार्मर बंद हो गया है तो भी जो सबसे पहला जो ऑपरेशन करेगा वो एक एसएसओ ही करेगा। एसएसओ जो है वो इनकमिंग जो आ रही है, सर्किट ब्रेकर ट्रिप होने के बाद फीडर को पहले ट्रिप करेगा, दोनों इनकमिंग अगर है या फिर एक इनकमिंग ट्रांसफार्मर है तो उसको ऑफ करेगा, उसके बाद जो फॉल्ट है उसकी डिटेल्स लेगा। अगर मान लीजिए कि फॉल्ट आपका ज़्यादा बड़ा है या फिर इनकमिंग में ही आपको कुछ काम करना है, इनकमिंग बंद रहना है, तो फिर उसके लिए एक प्रोसीजर होता है जो कि एक एसएसओ को मालूम होता है। उसका प्रोसीजर क्या है कि सबसे पहले आपको सर्किट ब्रेकर को ओपन करना है, उसके बाद आइसोलेटर को खोलना है, फिर अर्थिंग स्विच को आपको क्लोज करना है। इतना करने के बाद आप इनकमिंग जो आपका ट्रांसफार्मर है उस पर आप काम कर सकते हैं। तो ये सब प्रोसीजर करने के बाद एक कोई भी फॉल्ट को आप मेंटेन कर सकते हैं। ये सब काम एक एसएसओ को करना होता है। स्विच यार्ड एक इंपॉर्टेंट प्लेस है जो कि एक जो एसएसओ है उसको उसके बारे में सब जानकारी होनी चाहिए। बात करते हैं कि जो UPPCL में TG2 यानी जो एसएसओ की पोस्ट होती है उसकी salary कितनी होती है, ग्रेड पे क्या होता है और उसका प्रमोशन कब तक होता है। ये सब जानने से पहले आप लोग को ये याद रखना है कि ये सब पोस्ट का जो फ़ायदा है ये कि तभी आपको मिलेगा जब आप भविष्य में आने वाले जो UPPCL में TG2 का एग्ज़ाम है उसको आप बीट करेंगे। तो इसको बीट करने के लिए आपको अच्छे से अच्छी तैयारी करनी है, आपको खूब मेहनत करनी है और मेहनत के साथ आपको एग्ज़ाम लेना है ताकि आने वाला एग्ज़ाम आपका अच्छा जाए। उसी से रिलेटेड हम लोग का 5 नवंबर से एक ऑनलाइन लाइव क्लासेस स्टार्ट हो रहा है। इसमें आप लोगों को घर बैठे अच्छी तैयारी करवाई जाएगी। इसके लिए थोड़ी सी फीस आपको देनी होगी और दो महीने में आपका जो टेक्निकल का सिलेबस है वो आपको घर बैठे ही पूरा कराया जाएगा। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप लोग व्हाट्सएप करें, व्हाट्सएप का नंबर आपके स्क्रीन पर लिख करके आ रहा होगा। बात करें अगर salary की तो UPPCL में जो TG2 की पोस्ट होती है इसका जो ग्रेड पे होता है वो आपका 2600 ग्रेड पे है और इसकी जो salary बनती है वो अराउंड 26 से अट्ठाईस हज़ार के बीच में ही रहती है। तो अगर आप में से जो कैंडिडेट्स इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनको अच्छी से अच्छी तैयारी करनी है, तभी आप इस पोस्ट पे आप पहुंच पाएंगे और जो आपको salary है इतनी आपको मिल सकेगी। अब बात करते हैं कि जो TG2 होता है क्या इसका प्रमोशन होता है कि नहीं होता है। जी हाँ, जो TG2 है यानी SSO है इसका प्रमोशन होता है। और प्रमोशन कैसे होता है? प्रमोशन आपका वरिष्ठता के आधार पे होता है। सात साल के बाद एक TG2 employee JE बनने के लिए एक एलिजिबल हो जाता है। तो अगर ऐसे कैंडिडेट्स जो कि मतलब पहले ज्वाइन कर रहे हैं वो वरिष्ठता सूची में ऊपर होंगे और जो कैंडिडेट्स बाद में ज्वाइन कर रहे हैं उनकी वरिष्ठता सूची में वो नीचे होंगे। तो वरिष्ठता सूची के आधार पर ही प्रमोशन की लिस्ट बनती है और TG2 के जो कैंडिडेट्स हैं वो प्रमोट होकर के जेई बनते हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा इसी साल मार्च में एक हज़ार बानवे जो TG2 एम्प्लॉयज़ थे उनको प्रमोट करके जेई बनाया गया है और इसी तरह ये प्रमोशन होता रहता है। तो ये थे वो सब काम जो कि एक TG2 यानी SSO को करने होते हैं और जो काम वो करता है। तो अगर आप में से जो कैंडिडेट्स इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग भी ये सब समझ लीजिए, क्योंकि भविष्य में आपको भी जाकर के यही सब काम करने हैं और जो ग्रेड पे है और जो सैलरी है ये भी आपको बता दी गई। तो अगर आप इतनी अच्छी सैलरी पाना चाहते हैं और गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनना चाहते हैं और UPPCL में नौकरी करना चाहते हैं तो आपको खूब मेहनत करनी होगी और भविष्य में आने वाले एग्ज़ाम को आपको अच्छे से अच्छा क्रैक करना होगा। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए electrical vision.